Meri fasal Mera byora, bajre ke prati quintal 600 rupaye, कुछ किसानों के पैसे कम आए हैं। नमस्कार किसान भाई, किसान भाई, मेरा नाम है प्रीतम प्यारे और आप देख रहे हैं Pyare with PC YouTube channel. तो चलिए किसान भाई वीडियो को शुरू करते हैं और आपको देते हैं पूरी जानकारी। किसान भाइयों, आज की हमारी जो वीडियो है ये दो टॉपिक के ऊपर है। मेन जो टॉपिक है वो यह है कि कुछ किसानों के पैसे कम आए हैं, उसका क्या कारण क्या है और उसका समाधान क्या है। दूसरा कि कल पैसे आए थे या नहीं। कल किसान भाइयों बहुत से किसानों के पैसे आए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस किसान भाई का जो पैसे आए हुए हैं बैंक अकाउंट के अंदर इक्कीस हजार दो सौ चौंतीस, ये सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस को आए हैं, यानी कल आए हैं और पाँच बज के इक्कीस मिनट पर ये जो पैसे हैं किसान भाई के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए हैं। किसान भाइयों, इस किसान भाई का जो बाजरा था वो 35 क्विंटल उनतालीस किलो पास किया गया था और इसके प्रति क्विंटल छह सौ जो रुपये आप यहाँ पर देख सकते हैं इक्कीस हजार तीन सौ चौंतीस। दूसरे किसान भाई के जो पैसे आए हैं वो आए हैं पंद्रह हजार तीन सौ बहत्तर। यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस यानी कल ही पाँच बजे के इक्कीस मिनट पर, यानी सेम टाइम पर ये जो पैसे इन दिन दोनों किसान भाइयों के भेजे गए हैं। किसान भाइयों, जो किसान भाई हैं ये महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट के हैं, यानी महेंद्रगढ़ जिले से बिलोंग करते हैं। इनके पैसे कल ही इनके बैंक अकाउंट में आए हैं। किसान भाइयों, कल बहुत से किसानों के पैसे भेजे गए हैं और अब हर रोज़ किसान भाइयों के पैसे आ रहे हैं बाजरे की फसल के, और आज भी बहुत से किसानों के पैसे डाले जाएंगे। चलिए अब मेन मुद्दे पर आते हैं, कुछ किसानों के जो पैसे हैं कम क्यों आए हैं। किसान भाइयों, अगर आपकी ज़मीन, किसान भाइयों मेरे पास पहले दो दिन से कमेंट आ रही हैं, क्योंकि लगभग परसों जो पैसे आए थे उनमें बहुत से ऐसे किसान हैं, कल भी आए थे उनमें भी बहुत से ऐसे किसान हैं जिनके पैसे पूरे नहीं आए हैं। उन्होंने कमेंट की है कि भाई हमारे पैसे कम क्यों आए हैं, इसका क्या रीज़न है, क्या हमारे बचे हुए पैसे आएंगे या नहीं। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, अगर आपने दो गांव की ज़मीन, दो डिस्ट्रिक्टों की ज़मीन, क्योंकि कई ऐसे हम रिश्तेदारी में अपनी ज़मीन ऐड करवा लेते हैं, या फिर हमारी ज़मीन दूसरी डिस्ट्रिक्ट में है, दूसरे गांव में है, दूसरे ब्लॉक में है, तो हम उस ज़मीन को जब ऐड करते हैं तो अलग गांव के नाम से रिकॉर्ड में आती है। किसान भाइयों, उस ज़मीन का अलग ही रिकॉर्ड होता है, अलग ही रिपोर्ट बनती है और पैसे भी अलग-अलग हर गांव और अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में तो अलग-अलग तरीके से ही पैसे आते हैं। अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट, गांव और ब्लॉक की लिस्ट अलग-अलग होती है।
जब आपके पैसे डाले जाएंगे वह भी अलग अलग ही आएंगे। हो सकता है कि एक साथ आ जाएं, लेकिन लगभग जो पैसे हैं वो अलग अलग ही आएंगे। किसान भाई, अगर आपकी ज़मीन अलग डिस्ट्रिक्ट में है, दो डिस्ट्रिक्टों की अगर आपने ज़मीन ऐड कर रखी है तो एक डिस्ट्रिक्ट के आपके पैसे लगभग पहले आ जाएंगे, दूसरी के बाद में आएंगे। तो अगर आपके केस में ऐसा है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे आपकी ज़मीन दूसरी डिस्ट्रिक्ट में हो, दूसरे गांव में हो, दूसरे ब्लॉक में हो, उस डिस्ट्रिक्ट में जितना आपका बाजरा पास है उतने बाजरे के आपके पैसे ज़रूर आएंगे। किसान भाइयों, टोटल आपका जितना बाजरा पास दिखाया गया है ई खरीद की साइट पर, उतने आपके पूरे पैसे भेजे जाएंगे। आपकी चिंता समाप्त करने के लिए आप एक बार यह चेक कर लें कि आपकी जो दो गांव में अलग अलग गांव में आपने जो ज़मीन ऐड कर रखी है उसका जब आप रिकॉर्ड देखेंगे कि भाई हमने कितना बाजरा इस गांव में ऐड कर रखा है, यानी इस ज़मीन इस गांव की कितनी ज़मीन हमारी है, जितनी का बाजरा पास हुआ है, उस हिसाब से आप एक बार मल्टीप्लाई करके देखें, आपके पैसे आपको उतने ही मिलेंगे। हो सकता है कौन से गांव के आपके पैसे आ गए हों, ये आप खुद चेक कर लेना। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पूरे पैसे दिखाएंगे, फिर आपको तसल्ली हो जाएगी कि भाई अब तो इसी गांव के पैसे आए हैं, या इस ब्लॉक में मेरी ज़मीन मैंने इस गांव की ऐड की थी उसके पैसे आए हैं, या इस डिस्ट्रिक्ट में मैंने अपनी ज़मीन ऐड की थी। किसान भाइयों, कुछ किसान भाइयों की कमेंट आ रही थी कि भाई हम दूसरी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं लेकिन हमारी ज़मीन या हमने हम ज़मीन ऐड की है वो दूसरी डिस्ट्रिक्ट में है, तो क्या हमारे पैसे आएंगे या नहीं। किसान भाइयों, चाहे आपकी ज़मीन आपने किसी भी डिस्ट्रिक्ट में ऐड की हो, आपके पैसे ज़रूर आएंगे। केवल आपका बाजरा पास होना चाहिए बस, और उस क्विंटल को ऐड किया जाएगा। यानी आपको पता है कि हर डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग तरीके से जो क्विंटल है वो पास किए गए हैं, किसी में सात, किसी में आठ, किसी में नौ और किसी में दस। तो किसान भाइयों, उस डिस्ट्रिक्ट में जितना बाजरा पास होगा उस अनुसार आपके प्रति क्विंटल छः सौ रुपये आएंगे। तो किसान भाइयों, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे कि आपके इस गांव में जितनी ज़मीन आपकी ऐड थी उस ज़मीन को टोटल को आप ऐड करके मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके इतने पैसे आए हैं, और आपके उतने ही पैसे अगर आपके आए होंगे तो आपको तसल्ली हो जाएगी कि भाई इस डिस्ट्रिक्ट के तो आ गए हैं या इस गांव के तो हमारे पैसे आ गए हैं, अब इस गांव के और बचे हुए हैं और वो पैसे भी आपके जल्द से जल्द आ जाएंगे। अगर ऐसा ही है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि किसान भाइयों आपके पैसे आधे नहीं भेजे गए हैं, बल्कि कम भी नहीं भेजे गए हैं, क्योंकि किसान भाइयों अभी आपके एक गांव के ही पैसे आए हैं, दूसरे गांव के अभी नहीं भेजे गए हैं। क्योंकि किसान भाइयों अगर आपकी ज़मीन जो ज़मीन है वो एक ही गांव में होती तो पैसे एक साथ आ जाते। हो सकता है दो गांव की ज़मीन आपने ऐड कर रखी हो और पैसे एक साथ आ जाएं, उससे कोई मतलब नहीं है किसान भाइयों। केवल जिस भाई के अलग अलग पैसे अभी आए हैं उनको मैं तसल्ली के लिए बता रहा हूं कि आपके पैसे दूसरे गांव वाली ज़मीन के भी आएंगे, क्योंकि हर गांव की लिस्ट अलग अलग होती है, हर ब्लॉक हर डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट अलग अलग होती है। जब पैसे भेजे जाते हैं तो पहले आपकी कौन से गांव की ज़मीन के पैसे आ जाएं, इससे कोई मतलब नहीं होता है। ये जो पैसे आए हैं केवल इसका एक ही कारण है कि आपकी ज़मीन आपने जो ऐड कर रखी है वो अलग अलग गांव की है, जिसके कारण ये जो पैसे हैं वो आपके बैंक अकाउंट में एक गांव के ही आए हैं, दूसरे गांव के नहीं आए हैं। और इसका मतलब यह नहीं है कि दूसरे गांव के नहीं आएंगे, उसके भी आएंगे जब आपकी उस लिस्ट में से आपके जो पैसे भेजे जाएंगे, क्योंकि आपका नाम दो लिस्टों में मिलेगा। जितने भी गांव की ज़मीन आपने ऐड कर रखी है उसके अनुसार आपको उस गांव की लिस्ट में आपका नाम होगा, अलग अलग गांव की लिस्ट में आपका नाम होगा, जितने गांव की ज़मीन आपने ऐड कर रखी है। और उस गांव के किसानों के जब पैसे भेजे जाएंगे तो आपके पैसे आ जाएंगे, और जब दूसरे गांव की लिस्ट के गांव के किसानों के पैसे भेजे जाएंगे उस समय भी आपके पैसे आएंगे और आपके बचे हुए पैसे उस समय आ जाएंगे। तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये पैसे कम नहीं भेजे गए हैं, बल्कि अभी एक ही गांव के पैसे आए हैं, दूसरे गांव के नहीं आए हैं या तीसरे गांव के नहीं आए हैं। किसान भाइयों, इस समस्या का तो समाधान हो गया है कि ये पैसे कम क्यों आए हैं। कम आने का यही कारण है कि आपने अलग अलग जगह की ज़मीन ऐड कर रखी है। अभी एक जगह की ज़मीन के पैसे आए हैं, दूसरी जगह की ज़मीन के पैसे नहीं आए हैं। उसके एक दो दिन के अंदर आ जाएंगे या फिर आपके जिनके आए होंगे उनके आ भी गए होंगे। तो आप मुझे सूचित करके इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन ज़रूर दें कि आपकी जो ये समस्या थी ये इसी प्रकार थी या आपके पैसे अब और बचे हुए थे वो आ गए हैं दूसरी गांव की ज़मीन वाले या नहीं। किसान भाई अगर नहीं आए होंगे तो जल्द से जल्द आ जाएंगे। अब आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, कारण बस यही है, यह नहीं है कि आपके पैसे सरकार की तरफ से कंप्लीट हो गए हैं अब आपको पैसे नहीं मिलेंगे, ऐसा नहीं है। आपके पैसे उस गांव के भी आएंगे जो आपकी ज़मीन के बचे हुए हैं।
इसका जो कारण था किसान भाइयों यही था और इसका जो समाधान है वो कुछ है ही नहीं, क्योंकि समाधान तो यही है कि अभी आपकी एक ही गांव के जो पैसे आए हैं दूसरे गांव के नहीं आए हैं, इसलिए अब आपको कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है। इसका समाधान ऑटोमेटिक हो गया है, आपके पैसे दूसरे गांव के भी आ जाएंगे। तो फिर चिंता की किस बात की है किसान भाइयों। आज कल जो पैसे हैं वो बहुत से किसानों के आए हैं और अगर आज जितने भी किसानों के पैसे भेजे जाते हैं भेजे जाते हैं या नहीं, तो मैं आपको ज़रूर सूचित करूंगा कि कितने किसानों के पैसे आए हैं और पैसे आने में कोई दिक्कत हुई है या नहीं। और भी कोई अपडेट आती है तो आपको ज़रूर सूचित किया जाएगा। बाजरे की फसल से संबंधित आप चिंता न करें। तो धन्यवाद किसान भाइयों। अगर आपको Meri fasal Mera byora से संबंधित या fasal registration Haryana से संबंधित, बाजरे की फसल से संबंधित या ई खरीद Haryana से संबंधित कोई भी समस्या है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा और आपकी पूरी सहायता करूंगा। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।